सात्विक चेतना से सम्रुद्ध इस कारकम में उपस्तित सभी पुझ्य संतगर्ण सार्दा मटकी सभी साध्वी माताएं विशिष्ट अतिधिगर्ण एवं सभी स्था धालू साथियों आप सबको नमश्कार आज पुझ्य संतों के मारदर्शन में पुझ्य स्वामी आत्मस्थानन जी के जन्मश्रताब्दी कारकम का आयोजन हो रहा है ये आयोजन मेरे लिए व्यक्तिकत रुप से भी कई भावनाओं और स्मृतियों से भरा हुआ है कई बातों को अपने आप में समेटे हुए है स्वामी जी ने शतायू जीवन के काफी करीब ही अपना शरीत त्यागा था मुझे सदे उनका आशिरवाद मिला उनके सानिध्य का आउसर मिलता रहा ये मेरा सवभाग्य है कि आखरी पल तक मेरा उनसे संपर्क बना रहा एक बालक पर जैसे स्ने बर्साया जाता है वो वैसे ही मुझे पर स्ने बर्साते रहे आखरी पल तक उनका मुझे पर आशिरवाद बना रहा और मैं ये अनुभव करता हूँ कि स्वामी जी महराज अपने चेतन स्वरूप में आज भी हमें अपने आशिरवाद दे रहे हैं मुझे खुशी है कि उनके जीवन और मिशन को जन जन तक पहुचाने के लिए आज दो स्मृति संस्करण, चित्र जीवनी और डॉक्युमेंटरी में भी रिलीज हो रही है में इस कार्य के लिए रामक्रिष्ण मीशन के अध्यक्ष पुझ्य स्वामी स्मरानन जी महराज उनका रदय से आदर पुर्वक अभिनंदर करता हूँ साथियो स्वामी आत्मस्थानन जी को स्री रामक्रिष्ण परमुष के स्षिय पुझ्य स्वामी विजनानन जी से दिक्षा मिली थी स्वामी रामक्रिष्ण परमुष जैसे संत का वो जागरत बोध वो आध्यात्मिक उर्जा उनमें सपस्ट जलकती थी आप सभी भाली भाती जानते हैं कि हमारे देश में सन्यास की कितनी महान परंपरा रही है सन्यास के भी कई रूप रहे हैं वानप्रस्त आश्रम भी सन्यास की दिशा में एक कदम माना गया है सन्यास का अर्थ ही है स्वयम से उपर उठकर समस्टी के लिए कायर करना समस्टी के लिए जिना स्वका विस्तार समस्टी तक सन्यास के लिए जीव सेवा में प्रभू सेवा को देखना जीव में शिव को देखना यही तो सर्वपरी है इस महान संत परंपरा को सन्यस्त परंपरा को स्वामी विवेकानंजी ने आदुनिक रूप में ढाला स्वामी आत्मस्थानंजी ने सन्यास के इस स्वरूप को जीवन में जीया और चरितार्थ किया उनके निर्दर्शन में बेलूर मठ और स्री रामकर्ष्ण मीशन के भारत ही नहीं बलकि नेपाल बंगला देश जैसे देशों में भी राहत और ब्रचाव के अध्वूत अभ्यान चलाए उन्होंने निरंतर ग्रामिन शेत्रों में जन कल्याण के लिए काम किया इसके लिए संस्थान त्यार किये आज ये संस्थान गरीबों को रोजगार और जीवनियापन में लोगों की मदद कर रहे है स्वामी जी गरीबों की सेवा को ग्यान के प्रचार प्रशार को इससे जुड़े कामों को पूजा समझते थे इसके लिए मिशन मोड में काम करना नई संस्थानों का निर्मान करना संस्थानों को मजबूत करना उनके लिए ये राम क्रिष्ण मिशन के आदर्स थे जैसे हमारे हां कहते हैं कि जहां भी इश्वरिय भाव है वही तित है ऐसे ही जहां भी ऐसे संत है वही मानवता सेवा ये सारी बाते केंद्रबिंदु में रहते हैं स्वामी जी ने अपने सम्न्यास जीवन में ये सिद्ध करके दिखाया साथियों सेंकडों साल पहले आदी संकराचारिय हो या आधुनिक कान में स्वामी विवेकानन हमारी संत परंपरा हमेशा एक भारत स्वेष्ट भारत का उद्गोश करती रही है रामकृष्ण मिशन की तो स्थापना एक भारत स्रेष्ट भारत के विचार से जुड़ी हुई है स्वामी विवेकानन ने इसी संकल्प को मिशन के रुप में जिया था उनका जन्म बंगाल में हुआ था लेकिन आप देश के किसी भी हिस्से में जाईए आपको एशास सायद ही कोई शेत्र मिला जहां विवेकानन जी गए न हो या उनका प्रभाव न हो उनकी यात्राओं ने गुलामी के उस दौर में देश को उसकी पुरातन राष्ट्रिय चेत्रा का एशास करवाया उसमें नया आत्मविश्वात हूं का रामकृष्ण मीशन की इसी परंपरा को स्वामी आत्मस्थानन जी ने अपने पूरे जीवन आगे बढ़ाया उन्होंने देश के अलग-अलग हिस्सों में अपना जीवन खपाया अनेक काम किये और जहां भी वो रहे वहाँ पूरे तरह रच्बस गए गुजरात में रहकर वो इतनी अच्छी गुजराती बोलते थे और मेरा तो सहुभाग रहा कि जीवन के अन्तकाल में भी जब उनसे बात होती थी तो गुजराती में होती थी मुझे भी उनकी गुजराती सुनना भहुत अच्छा लगता था और मैं आज याद करना चाहता हूँ कि जब कच्छ में भूकम पाया था तो एक पल भी उन्होंने नहीं लगाया और उसी समय तब तो मैं राजनिती में कुछ भी नहीं था मैं किसी पतपर भी नहीं था एक कारकरता गिरूप में काम करता था उस समय भी उन्होंने मेरे साथ सारी परिस्तिती की चिंता की बातिती और रामक्रिश्ण मिशन कच्छ में क्या काम कर सकता है और देखते ही देखते हैं पूरे विस्तार से और पूरे समय उनके मारदर्शन में उस समय कच्छ में भुकम पिरितों को राहत देने के लिए बहुत सारे काम चालू हो गए इसलिए रामक्रिश्ण मिशन के संतों को देश में राष्ट्रिय एक्ता के समवाहक इस रूप में हर कोई जानता है और जब वो विदेश जाते हैं तो वो वहाँ भारतियता का प्रतिनिदित्व करते हैं साथियो रामक्रिश्ण मिशन की जागृत परमप्रा रामक्रिश्ण परमप्रा जैसी देवीय विभुति की सादना से प्रगट हुई है एक एसे संत थे जिन्होंने मा काली का स्पष्ट साक्षातकार किया था जुन्हाने मा काली के चरणों में अपना सर्वस्च समर्पित कर दिया था वो कहते थे ये संपून जगर ये चराचर सब कुछ मा की चेतना से व्याप्त है यही चेतना बंगाल की काली पुजा में दिखती है यही चेतना बंगाल और पूरे भारत की आस्था में दिखती है इसी चेतना और शक्ति के एक पुझ को स्वामी विवेकानन जैसे यूगपुरुशों के रूप में स्वामी रामकृष्ण परोंस ने प्रदिप्त किया था स्वामी विवेकानन को मा काली की जो अनुहूती हुई उनके जो अध्यात्मिक दर्शन हुई है उसने उनके भीतर और साधार उर्जा और सामर्त का संचार किया था स्वामी विवेकानन जैसा ओजस्ची विव्यक्तित्वा इतना विरार चरीत्र लेकिन जगनमाता काली की स्मृति में उनकी भक्ति में वो छोटे बच्चे की तरफ विवल हो जाते थे भक्ति के ऐसी ही निश्चलता और शक्ति साधना का ऐसा ही सामर्त मैं हमेशा पुझ्य स्वामी आत्मस्थानन जी के भीतर भी देखता था और उनकी बातों में भी माकाली की चर्टा होती रहती थी और मुझे आध है जब भी बेलूमर जाना हो गंगा के तड़ पर बैठे हो और दूर माकाली का मंदिर दिखाई जेता हो तो स्वाभाविक एक लगाव बन जाता था जब आस्था इतनी पवित्र होती है तो शक्ति शाक्षात हमारा पत्रदर्शन करती है इसलिए माकाली का वो असिमीत असीम आशिरवाद हमेशा भारत के साथ है भारत इसी आध्यात्मिक उर्जा को लेकर आज विश्व कल्यान की भावना से आगे बढ़ रहा है साथियो हमारे संतों ने हमें दिखाया है कि जब हमारे विचारों में व्यापकता होती है तो अपने प्रयासों में हम कभी अकेले नहीं पढ़ते आप भारत बर्ष की धर्ती पर ऐसे कितने ही संतों की जीवनियात्रा अगर आप देखेंगे जिनोंने सुन्य संसाधनों के साथ सिखर जैसे संकल्पों को पूरा किया यही विश्वास यही समर्पण मैंने पुझ्य आत्पस्थान जी की जीवन में भी देखा था उनसे मेरा गुरु भाव का भी समन्द रहा है मैंने उन जैसे संतों में निश्काम होकर शत्व प्रतिशत समर्पण के साथ खुद को खपाने की सीखी लिए है इसलिए मैं कहना चाहता हूँ जब भारत का एक व्यक्ति एक रिशी इतना कुछ कर सकता है तो हम 130 करोर देशवासी सामुईक संकल्पों से कौन सा लक्ष हैं जो पूरा नहीं कर सकते हैं संकल्प के इस शक्ति को हम स्वच्च भारत मिशन में भी देखते हैं लोगों को विश्वास नहीं होता था कि भारत में इस तरह का मिशन सफल हो सकता है लेकिन देश वास्यों ने संकल्प किया और प्रणाम दुनिया देख रही है डिजिटल इंगिया का उधारण भी हमारे सामने है डिजिटल पेइमेंट्स की सुरुवात के समय कहा जाता था कि ये टेक्नलोजी भारत जैसे देश के लिए नहीं है तकि आज वही भारत डिजिटल पेइमेंट्स के खेत्र में वर्ल डिडर बन कर उभरा है इसी तरह कोरोना महमारी के ख़लाब वैक्शिनेशन का सबसे ताजा उधारण हमारे सामने है दो साल पहले कई लोग कैल्कुलेशन करते थे कि भारत में सब को वैक्शिन मिलने में कितना समय लगेगा कोई कहता था 5 साल, कोई कहता था 10 साल, कोई कहता था 15 साल आज हम डेड़ साल के भीतर 200 करोड वेक्षिन डोज के करीब पहुँच चुके हैं यह उदानन इस बात के प्रतीख हैं कि जब संकल्प शुद्ध हो तो प्रयाशों को पुर्ण होने में कोई देर नहीं लगती, रुकावटों से भी रास्ते निकलते हैं मुझे विश्वास है कि हमारे संतों के आशिर्वाद और उनकी प्रेणा देश को इसी तरह मिलती रहेगी आने वाले समय में हम वैसा ही भव्व भारत बनाएंगे जिसका आत्मी स्वास हमें स्वामी विवेकरन जी नहीं दिया था और जिसके लिए स्वामी आत्मस्थानन जी जैसे संतों ने प्रयास किया था और मैं आज आप सभी पुझ्य संत जनों के सामने आया हूँ जैसे मैं अपने परिवार में आया हूँ इसी भाव से बात कर रहा हूँ आपने मुझे हमेशा अपने परिवार का सदश्य माना है आज हादी का अमरत महोसों चल रहा है इस अमरत महोसों में हर जीले में पच्चतन अमरत सरोबर बनाने का संकल्ब है आप जहां भी काम करें हैं आप भी लोगों को प्रेदीत करिए आप भी इससे जुड़िए और आज हादी के अमरत महोसों के मानो सेवा के इस उत्तम काम में आपका मारदर्शन आपका सयोग आपकी सक्रियता बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकती है आप हमेशा समाज के सुख दुख के साथ ही रहे हैं शताब्दी वर्ष नई उर्जा नई प्रेणा का वर्ष बना रहे हैं आज हादी कामरत महोसों देश में कर्तब्य भाव जगाने में सपल हो इन सब में हम सब का सामूहिक योगदान एक बहुत बड़ा परिवर्तन ला सकता है इसी भाव के साथ आप सभी संतों को एक बार फीर मेरा प्रणाम बहुत बहुत धन्यवाद